हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Rita's Tadka में। और आज हम बनाएंगे भरवा करेले। ये खाने में बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगेंगे, कच्चे नहीं लगेंगे और साथ ही में जो इसके अंदर की स्टफिंग है वो भी बाहर नहीं निकलेगी। और आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट करेले बने हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो करेले बनाने के लिए यहाँ पे ये मैंने 500 ग्राम करेले लिए हैं। तो पहले करेलों को आप अच्छे से धो लें और धोने के बाद इसका जो पानी है वो अच्छे से सुखा लें या फिर किसी भी साफ से कपड़े से इसे पोंछ लें, जिससे कि जो इसका पानी है वो जल्दी से सूख जाए। और करेले बनाते समय कोशिश करें थोड़े छोटे साइज़ के करेले लें, बड़े वाले करेले ना लें, क्योंकि छोटे वाले करेले बनाने में आसानी भी होती है, जल्दी भी बन जाते हैं और खाने में भी टेस्टी लगते हैं। तो करेलों को काटना किस तरीके से है वो देख लेते हैं। पहले हम इनके कोनों को काटेंगे और इनका छिलका निकालेंगे। तो ध्यान रखें जो इसका छिलका है वो हमें फेंकना नहीं है, उसे हम यूज़ करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इसका छिलका निकालना है, मतलब बहुत ज़्यादा मोटा मोटा नहीं करना है, बस ऊपर ऊपर वाला जो इसका छिलका है उसे हमें निकालना है इस तरीके से। या आप इसे खुरच के भी निकाल सकते हैं, जैसा भी आपको इजी लगे वैसे आप इसके छिलके को निकाल सकते हैं। तो इसे छीलने के बाद अब इसके ऊपर हम लगाएंगे नमक। तो नमक थोड़ा सा ज़्यादा ही लगाएं जिससे कि जो इसका कड़वापन है वो निकल जाए। तो अच्छे से एक एक सारे करेलों पे हम इस तरीके से नमक लगाएंगे जैसे आप देख रहे हैं। तो करेले के ऊपर नमक लगाने के बाद इसी के साथ जो छिलके हैं उन पे भी हम नमक लगाएंगे। तो इन दोनों पे नमक लगाने के बाद कम से कम हम इन्हें आधे घंटे के लिए रख देंगे, जिससे कि जो इसका कड़वापन है करेले का वो निकल जाए। तो आधा घंटा हो चुका है। अब हम ये करेले और साथ ही में जो छिलके हैं इनको हम पानी में अच्छे से धो लेंगे। तो सबसे पहले हम ये करेलों को धोएंगे। तो पानी लेंगे और इसमें अच्छे से रगड़ते हुए इन करेलों को धोएंगे, जिससे जो भी इसका कड़वापन है वो निकल जाए। तो इस तरीके से आपको पानी में दो से तीन बार इनको धोना है और फिर कस के निचोड़ लेना है। और करेलों को धोने के बाद अब हम ये छिलके धोएंगे। तो इसके अंदर भी हम पानी डालेंगे, अच्छे से मसलेंगे और इन्हें कस के निचोड़ लेंगे। तो दो से तीन बार हमें इनको भी ऐसे ही धोना है। तो ये देखिए यहाँ पे जो करेले हैं इनको अच्छे से धो लिया है, इसका पानी निकल गया है। और दूसरी साइड ये जो छिलके हैं इसको भी हमने दो से तीन बार पानी में अच्छे से धो दिया है और कस के निचोड़ना है इसे, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये देखिए इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो इसे साइड में रख देंगे और अब हम लेंगे करेला और इसमें से बीच में से चीरा लगाएंगे। तो इसे काटना किस तरीके से है वो देख लेते हैं। ये देखिए जो झुका हुआ वाला साइड है, ये वाला साइड नहीं, जो झुका वाला साइड है उस पर हम कट लगाएंगे। तो बीच में से हम कट लगाएंगे, दोनों कोनों को हम छोड़ देंगे, इस तरीके से बीच में से कट लगाएंगे।
इससे क्या होगा, जब हम इसके अंदर स्टफिंग भरेंगे ना तो वो बाहर नहीं निकलेगी। तो इस तरीके से बीच में कट करेंगे अच्छे से और जो भी इसके बीज हैं अंदर और जो भी इसका अंदर पल्प है वो हम इसे निकाल लेंगे। तो उंगलियों से इस तरीके से इसे ऐसे करेंगे, बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे इसके बीज। तो ये देखिए इस तरीके से हमें करेले के अंदर से बीज और जो भी पल्प है वो निकाल लेना है इस तरीके से। इसी तरीके से सारे करेलों को हम बीच में से कट करके इसका जो भी बीज है पल्प है वो निकाल लेंगे। और साथ ही में ये जो बीज है ना, ये पके हुए बीज हैं, अगर आपको पसंद है तो आप डाल दीजिए, लेकिन मैं इनको इसमें से हटा रही हूँ, ये कुछ ज़्यादा ही पके हुए हैं। जो कच्चे बीज हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं। तो सभी करेलों को हम इसी तरीके से काट के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए सभी करेलों को हमने इस तरीके से काट के रेडी कर लिया है और साथ ही में जो बीज हैं और छिलके हैं उनको हमने एक साथ ही रख दिया है। और अब हम बनाएंगे इसके लिए स्टफिंग। तो उसके लिए पैन में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच के करीब मस्टर्ड ऑयल। तो करेले बनाते समय कोशिश करें मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करें, क्योंकि इसमें करेले बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो पहले इस ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ये ऑयल बहुत ही अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है और वैसे भी मस्टर्ड ऑयल को आपको अच्छे से गर्म करना है। अगर मस्टर्ड ऑयल नहीं है तो आप जो भी ऑयल है वो यूज़ कर सकते हैं। ऑयल गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग। हींग इसमें थोड़ी सी ज़्यादा डालें और हींग डालने के बाद तुरंत हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो यहाँ पे मैंने दो प्याज ले ली थी जिसको बिल्कुल बारीक काट लिया है, ये हम इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे अब हम प्याज को अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे प्याज हल्की सी भून चुकी है, हल्का सा इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो ये हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच और अब इसे भी हम प्याज के साथ थोड़ा सा और भून लेंगे। तो प्याज के साथ जो हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला था वो भी अच्छे से भुन चुका है, मतलब प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है। तो अब इसमें हम डाल देंगे ये छिलका और जो हमने इसके बीज और पल्प निकाले थे करेले के वो हम इसमें डाल देंगे और इसे भी अब हम प्याज के साथ और भूनेंगे, मतलब दो से तीन मिनट तक हमें इसे भूनना है। गैस यहाँ पे कर देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं और दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे जो हमने इसमें छिलके और पल्प डाला है करेलों का वो अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, मतलब प्याज के साथ अच्छी तरीके से ये दोनों चीज़ें भुन चुकी हैं। अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें मसाले डालेंगे। तो मसालों में हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब डालेंगे धनिया पाउडर, इसी के साथ इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला।
और अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच सौंफ पाउडर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको ज़रूर ही डालनी है। तो ये हम इसमें डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच के करीब। और इसी के साथ इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच अमचूर पाउडर और साथ ही में हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच चीनी। तो चिंता ना करें, चीनी डालने से ये बिल्कुल भी मीठे नहीं बनेंगे करेले, चीनी इसमें ज़रूर डालें। और लास्ट में हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, यहाँ पे मैंने आधा चम्मच के करीब डाला है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट तक भूनेंगे। तो दो से तीन मिनट तक इसको भूनने के बाद ये देखिए स्टफिंग यहाँ पे इस तरीके की दिखेगी आपको। अब हम बीच में इस तरीके से थोड़ी सी जगह बना लेंगे। अभी यहाँ पे जो गैस की फ्लेम है वो आपको लो ही रखनी है। अब इसके बीच में हम डालेंगे एक छोटा चम्मच बेसन, मतलब बहुत ही छोटा चम्मच लेना है आपको बेसन का। इसे हम कुछ सेकंड के लिए ऐसे बीच में भून लेंगे और फिर हम इसे स्टफिंग के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बेसन डालने से क्या होगा, जब हम करेलों के अंदर स्टफिंग भरेंगे ना तो वो बाहर नहीं निकलेगी और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो बेसन डालने के बाद इसे दो से तीन मिनट तक हमें और भून लेना है। यहाँ पे मैंने इसको दो से तीन मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पे और अच्छे से भून लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच नींबू का रस। वैसे तो हमने इसमें अमचूर पाउडर भी डाला है, लेकिन थोड़ा सा हम इसमें नींबू का रस डाल देते हैं, इससे इसमें खट्टापन बढ़ेगा और करेलों का टेस्ट भी बढ़ेगा। इसमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास रॉ मैंगो है, जिसे कच्चा आम बोलते हैं, वो है, तो आप छोटा सा एक कच्चा आम ले लें, उसे कद्दूकस करें, वो आप इसमें डाल दें, उससे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है करेलों में। अगर नहीं है कच्चा आम तो आप इस तरीके से नींबू का रस और अमचूर पाउडर इसमें डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। ये स्टफिंग बनके हमारी रेडी है, इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। तो स्टफिंग हमारी अच्छे से ठंडी हो गई है। अब हम करेलों के अंदर स्टफिंग को भरेंगे। तो स्पून की हेल्प से हम इसके अंदर करेलों के अंदर स्टफिंग को डालेंगे। तो अच्छे से भर लेंगे इस तरीके से दबाते हुए, और कोनों में भी इसको ऐसे दबा देंगे। तो दो चम्मच या तीन चम्मच जितनी स्टफिंग आए उतनी आपको इसमें भरनी है। ऐसे करके हम इसके अंदर स्टफिंग भर लेंगे और हल्के हाथों से इसको ऐसे दबा देंगे। तो सभी करेलों के अंदर हम इस तरीके से स्टफिंग भर के रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से सभी करेलों के अंदर हमें स्टफिंग को अच्छे से भर लेना है और अब हम इन्हें फ्राई करेंगे।
तो करेलों को फ्राई करने के लिए यहाँ पे पैन गरम करने के लिए रख दिया है। इसमें हम डालेंगे तीन से चार बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल और ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो करेलों को फ्राई करते समय कोशिश करें आप पैन का ही यूज़ करें। इसमें क्या होता है, जब हम करेलों को पलटते हैं तो बहुत ही आसानी से पलट जाती हैं और स्टफिंग भी बाहर नहीं निकलती है। कढ़ाई में क्या होता है, एक के ऊपर एक करेले रहते हैं, जब हम उन्हें पलटते हैं तो पलटने के चक्कर में स्टफिंग बाहर निकल जाती है, इसलिए पैन का ही यूज़ करें। और जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे और एक एक करके इनमें करेले डालेंगे। तो करेलों को हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे फ्राई करना है, जिससे कि अंदर तक अच्छे से सिक जाएं, मतलब कच्चे ना रहें और ऊपर से भी ना जलें। तो एक एक करके सारे करेले इसमें डाल देंगे और पहले एक साइड से अच्छे से सेक लेंगे, उसके बाद हम इन्हें पलटेंगे। और बस थोड़ी देर बाद हम इस तरीके से धीरे धीरे इनको पलटेंगे और इसी तरीके से पलटते हुए हम इन्हें अच्छे से सेक लेंगे जब तक कि अच्छे से सिक नहीं जाते, मतलब अच्छा से इन पे कलर नहीं आ जाता, गोल्डन ब्राउन जैसा कलर हो जाना चाहिए ऊपर से। और थोड़ा सा ना इसके ऊपर हम नमक डाल देंगे चुटकी भर के करीब। इससे करेले बहुत ही जल्दी पक जाते हैं, मतलब कच्चे नहीं रहेंगे और बहुत ही जल्दी बन के रेडी होंगे। तो चुटकी भर डाल देंगे और एक बार इन्हें और पलट लेंगे। तो बस इसी तरीके से पलटते हुए हम इन्हें अच्छे से सेक लेंगे और आप यहाँ पे देख ही सकते हैं इसके अंदर की स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं निकली है। तो ये देखिए, थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे करेलों का कलर चेंज हो गया है और अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। लेकिन अभी हम चेक करेंगे कि ये कच्चे तो नहीं है, तो चाकू से इस तरीके से इसको चेक करेंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छी तरीके से करेले बन चुके हैं, बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं। अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इन्हें सर्व करेंगे। तो आप इन करेलों को पूड़ी और पराठों के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं करेले पूड़ी और पराठे के साथ। तो ये लीजिए, यहाँ पे ये भरवा करेले बनके तैयार हैं और आप देख सकते हैं इसकी स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं निकली है। बहुत ही टेस्टी करेले बने हैं और खाने में भी बिल्कुल कड़वे नहीं हैं। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।